नमस्कार दोस्तों मैं अजय स्टागत करता हूँ आपका मेरे इस यूटूब चैनल में एक बार फिर और आप सभी लोगों से मुलाकात हो रही है एक लंबे समय बाद तो आज मैं जहां जा रहा हूं उसकी छला का आपने देख ली है आज मेरा प्लान है एक जगों का विजिट करने का वो है भारतिया वन अनुसंदान फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टिटूट और यह है देहरादून के प्रेमनगर वाली रोड पे तो आप मैं जाओंगा वहां और एंट्रिफीस मात्र टिकेट के जो है वो 30 रुपए पर परसन ह हैं तो आप लोग सभी जा सकते हैं वहां घूमने के लिए तो बने रहे हैं मेरे साथ और मैं आपको पूरा मुजियम विजिट कराऊंगा तो यहीं पर स्टुडेंट ऑफ दे एयर टू और फरस्ट की स्टूटिंग होगी थी तो काफी प्यारा लुप दे रहा है यह बहर से हरा भरा आम तोर पर शेहरों पर इतना मिलता नहीं है यहां आने पर हर्याली काफी मिल रही है चार और पेड़ दिख रहे हैं कर दो कि अच्छा प्रूब प्रूब है यह हैं तो अभी देखिए ये कई प्रकार की लकडियां रखी हुई है ये शी शेम की हैं और काफी पुरानी पुरानी लकडियों का यहां पर संग रह किया हुआ है कलेक्शन बहुत ही प्यारा है तो मैं यह नहीं कहूंगा कि यहां पर आके आप बिल्कुल बोर होने वाले हैं यह देखिए और काफी अलग अलग ढंग से भी आपको समझाने की कोशिश की गई है यह देखिए 3D मोड्यूल है और यह रीवर देखिए लाइट डाउन स्ट्री यह बहुत ही प्यारी लग रही है बिल्कुल आपको लगेगा नहीं कि हां यह एकदम वैसे ही दिखा रहे हैं तो पुरा 3D मापको मिलेगा और पुरा फॉरेस्ट और वेजिटेशन बहुत ही अच्छे डंग से दिखाया हुआ है तो आपकी आम आदमी की समझ में भी किस तरीके से पहाड़ों के नदियों से बनती है और यह और भी चीजें रखी हुई है वन से रिलेटेड तो यह देखिए वन और उनके बीच में रहने वाले सेटलमेंट्स और यह वह जार जिनका यूज किया जाता है वनों में और पत्थर भी रखे हुए हैं यह नमूने चटानों के अलग अलग तरीके की जो चटाने होती हैं तो फॉरस्ट को काफी अच्छे तरीके से समझा रखाए हैं यह देखिए चोटी-चोटी बस्तियां उनके बीच से सड़क तो यह लगेगा नहीं कैसे बना रखा हैं बहुती डंग से बना रखी हैं यह ट्रेन तो भीड काफी रहती हैं यहाँ पे आज थोड़ा सा भीड कम थी यहाँ पे यह देखिए प्राचिन समय में कैसे जंगलों से और उनका उप्योग किया जाता था यह रिशी मुनी देखिए अच्छे डंग से दिखा रह गया हैं यह एक हट बहुती प्यारी तो आज की वीडियो में बस इतना ही तो कैसा लगा आज का टूर ज़रूर बताईए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू